इंडियन टीवी नियूज देश का तेजी से बढ़ता नियूज नेटफर्क प्रदर्शन करते वे हजारों की संख्या में पूरे जोश खरोश के साथ अपना नामानकन दाखिल करने पहुचे इस बार रजनिश सीह का कहना है कि जनता का अपार प्यार मिल रहा है और वो पिछली पराजय को भूल कर इस बार विजय घोशित होंगे पिछले पांच सालों में भी रजनिश सीह अपने विधान सबाक शेतर में सक्री नज़र आए जिसका फाइदा रजनिश सीह को मिलने की संभावना है रजनिश सीह 2013 के केवलारी विधायक है और ठाकुर हरवन्श सीह के सुपुत्र है आज आपनी नाम अंकर डाल जे अपनी जीत के प्रतिक प्रतिक प्रत्नी आश्वस्त हैं आप और वो सित्याशी जो आपको खलाप है वो सक्ति बड़ी सुपुत्र है मैं अपनी जीत के प्रतिक प्रत्नी प्रूंडूप से अस्वस्त हूँ और मुझे पूरा भरोसा है कि इस बार क्योलारी विधान सबाच शेतर का जन्मानस मुझे भारी वहुमतों से विजी करेगा मेरे बरसों से क्योलारी विधान सवाच छेतर से एक रिष्टे रहे नाते रहे और एक लंबा समय मेरे स्वर्गी पिताजी का क्योलारी विधान सवाच छेतर की जनता की शेवा करने में बीता और मैं भी नितान्त जब मैं विधायक रहा तब भी ओर जब विधायक नहीं रहा तब भी मैं निरंतर के उलारी विधान सवाच्छेद्र के जनमानत से एक परिवार की भाती मेरा जुड़ाव लगा रहा 2013-2018 तक आप विधायक हैं आपके कार्दकाल की ख़यू लगी बिल्कुल बहुत सही सवाल आपने पूछा आज कंपेरिजन करने की जरुवत है कि 2013-2018 तक मैं विधायक रहा तो विधायक निधी के अलावा मैंने बड़े-बड़े काम क्योलारी विधानसवा चेतर में लेके आया चार उचिस्तरी पुल बनवाए छपारा नगर के अंदर का मैंने पुल की स्विकरती दिलाई हमारे सुनवारा के पुल की मैंने स्विकरती दिलाई समुख नलजल योजना मेरे चार बलाकों में हुई जिसमें लगबक कम से कम पौने 200-200 गाउं समुख नलजल योजना से मैंन अभनवित कराने का काम किया मैंने इसको सदन में बात उठा कर कि जहां फ्लोराइड है जहां पर स्रोत पानी के नहीं है अगर वहां नदी या तलाब में अथाय पानी बारा मेहना रहता है तो वहां क्यों ना फिल्टर प्लांट बना कर समूर नलजल योजना के माध्यम से पा काम किया मेरे ही कालकार में पूरी नहर बन कर तयार हुई कि युलारी मुख्यालाय में विपक्ष की पूरी भूम का निवाई हमारा कियुलारी की जनता और आपका SDM कार्याल है इस बात का गभाय है कि हमने कप-कप ग्यापन दिया इसी जनपत में जहां आप मेरे से इंटर्वू ले रहे हैं यहीं 13 करोड रुपया का घपला हुआ हमने चान्नी चौक में इसका फुलासा किया और हमने ग्यापन सौपा किसानों की अतिव रिष्टी होला प्रिष्टी में माउजा नहीं मिला तब हमने आंदूलन किया और ग्यापन सौपा डिये पी यूरिया और खाद नहीं मिले तब हमने आंदूलन किया और ग्यापन सौपा ऐसी नेकों आउसर आए जब हमने आंदूलन करकर सरकार का ध्यान आकरस्ट करने का काम किया पिछले पांस साल से बाच्वा की सरकार की कारकाल को आप कैसे देए। बारती जनता पारिटी के बरत्मान बधाईग जी ने क्या किया है। अचार सहीता लगने के 15 दिन पूर्व खीसे में नारियल लेकर जो व्यक्ति जैसा कह रहा है उसकी स्विक्रति दिला रहे हैं पर वो प्रसासनिक स्विक्रति अगर होती तो पांस साल यह क्या सूते रहते हैं। पांस साल प्रदेश और देश में इनकी सरकार थी। अभी तक तो सब कोश हो जाना था। कितना बड़ा यहां पर जनता के साथ आहित हुआ है कि अतीव रिष्टी में आज के तीन साल पहले जो सुनवारा और भीमगड़ के पुल ढहे उनकी तो बेकल्पिक विवस्ता तक नहीं कर पाए तीन साल में तो फिर से नवीन पुल बन जाते और ना केवल दो-चार गाओं को जोडने वाली वो विवस्ता थी बलकि 80-100 गाओं की राष्टी राजमार का वहां तक जुडा हो का है स्वास्त के लिए जुडा हो का है सिक्षा के लिए जुडा हो का है बेफस जीने ने किया कुन सा विकास कर दिया बताईए आप जनता मेरे उपर विश्वास भरोसा है इसलिए करेगी कि वो मेरे ब्यावार को जानती है समझती है मेरे कामों को जानती है समझती है मैंने ना केवल बिधायक ने दी पर अपने सदन में अपनी बात को उठा कर मैंने क्रमान है जिसका की आज जनता उपयोग कर रहे और वरतमान जिनकी प्रदेश और देश दोनों में सररकार थी उन्होंने क्या लागए दिया अपनी विधायक निवीडी के अलावा और विधायक água निविदी से भी क्या दिया उन्होंने मात्र आतरी प्रतिकशाला है इसके अल जनता जनारधन के लिए क्या किया ये सब इसपष्ट बात ने बलकि उल्टे जनता पर उन्होंने कहा चुनाओ जीतने के बाद आपको सर्विदी थे एक वीडियो बाइरल हुआ था उनका कि मैं तो पैसा खर्च करके उन्होंने कहा था कि चुनाओ जीता हूँ तो इतना बड़ा कलंक क्योलारी की जनता जन्मानस मद्धाताओं पर उन्होंने किया जबकि क्योलारी विधान सबा ने हमेशा निश्पक्ष रूप से अपना आशिरबात दिया है और यहां से जो विधायक और नेता हुए है उन्होंने निश्प्रूप से क्योलारी विधान सबा शेतर के नाम को गरानवित करने का काम किया है आज सीधा सीधा जन्ता को कलंकित करने काम किया है मुझे पूरा विश्वास और भरोसा है कि आने बाली 17 नॉम्बर को तेवलारी विधानसवाच छेत्र की जंता पंजा की बटन दबा कर मुझे अपना आशिरबात प्रदान करकर इनको करारा जबाब देगी इसी तरह देश दुनिया की हर खबर को जानने के लिए देखते रहे इंडियन टीवी नियूज हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस वीजियो को शेर ज़रूर कीजिए धन्यवाद फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ